भारतीय इतिहास में जलियांवाला बाग नरसंहार अंग्रेजों के अत्याचार की दर्दनाक घटना है। उस नृशंस घटना की याद आते ही इतने बरसों बाद भी असहनीय पीड़ा हो उठती है। सन उन्नीस सौ इक्यावन में भारत सरकार द्वारा इस नरसंहार में शहीद हुए लोगों की याद में स्मारक स्थापित किया गया। यह स्मारक आज भारतीय स्वाधीनता संघर्ष और बलिदान का प्रतीक बन गया है। जलियांवाला बाग पंजाब के अमृतसर जिले में पवित्र स्वर्ण मंदिर के पास एक छोटा सा बाग है, जो चारों ओर से मकान से घिरा हुआ है। इस बाग में प्रवेश और निकास का एक ही संकरा मार्ग है। इसी बाग में पंजाब के लोग अंग्रेजों के द्वारा थोपे गए रॉलेट एक्ट के विरोध में एकत्रित हुए थे। अंग्रेजों ने 10 मार्च 1919 को रॉलेट एक्ट पारित किया था। इस कानून के तहत अंग्रेजों को किसी भी भारतीय को देश विरोधी गतिविधियों से जुड़े होने के संदेह में बिना मुकदमा चलाए कारावास में डालने या कैद करने के लिए अधिकृत कर दिया गया था, जिसका भारत में व्यापक स्तर पर विरोध हो रहा था, जिसे रोकने हेतु सरकार ने मार्शल लॉ लागू किया था और पंजाब में कानून व्यवस्था <clears throat> brigadier general Dyer को सौंपी गई थी। महात्मा गांधी ने इस कानून का विरोध करने के लिए पंजाब जाने का निर्णय लिया। अंग्रेजों ने महात्मा गांधी के पंजाब में प्रवेश करने पर प्रतिबंध लगा दिया और उन्हें गिरफ्तार करने का आदेश जारी कर दिया गया। इसके विरोध में डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सतपाल नामक प्रमुख नेताओं ने पंजाब में शांतिपूर्ण प्रदर्शन का आयोजन किया, लेकिन अंग्रेजों ने उनको धोखे से कैद कर लिया। इन नेताओं को छुड़ाने गई निहत्थी जनता पर अंग्रेजों द्वारा गोलियां बरसाई गई। इस गोलीबारी में अनेक लोग मारे गए। अंग्रेजों की दमनकारी नीति रॉलेट एक्ट और इन दोनों नेताओं की गिरफ्तारी के खिलाफ जलियांवाला बाग में 13 अप्रैल 1919 को सभा का आयोजन किया गया। इस सभा में हजारों की संख्या में लोग पहुंचे। उस दिन बैसाखी का पवित्र पर्व होने के कारण बहुत से लोग अपने परिवार के साथ बाग में मेला भी देखने आए थे। अंग्रेजों ने उस दिन क्रूरता की सारी हदें पार कर दी। सभा में जब भाषण हो रहा था, उसी दौरान ब्रिगेडियर जनरल रेजिनाल्ड डायर 90 ब्रिटिश सैनिकों के साथ बाग के अंदर प्रवेश कर गया और वहां मौजूद लोगों को चेतावनी दिए बिना ही गोलियां चलानी शुरू कर दी। महज 10 मिनट में 1650 राउंड गोलियां चलाई गई। जलियांवाला बाग के निकास द्वार पर ही जनरल डायर सैनिकों के साथ खड़ा गोलियां बरसा रहा था।
बाग से भागने का कोई रास्ता नहीं होने के कारण लोग बचाने के लिए वहीं मौजूद कुएं में कूदने लगे, लेकिन थोड़ी देर में ही कुआं लाशों से पट गया। इस कांड में कई परिवार समाप्त हो गए। अंग्रेजों ने छोटे छोटे बच्चों, महिलाओं और बूढ़ों तक को नहीं छोड़ा। इस नृशंस हत्याकांड में एक हजार से ज़्यादा लोग बलिदान हुए और दो हजार से ज़्यादा लोग घायल हुए। लेकिन अंग्रेजों ने अपनी घृणित कृत्य को छुपाने के लिए मृतकों की संख्या 200 से 250 तक गिनाई। इस नृशंस घटना के विरोध में गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दिया। इस घटना में बलिदानी इस घटना में बलिदानियों के त्याग और संघर्ष ने भारतीयों को स्वतंत्रता आंदोलन में और बढ़ चढ़कर भाग लेने के लिए प्रेरित किया।